OM stitching channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।
Baby Sharara बनाने के लिए मैंने बचा हुआ कपड़ा लिया है और इसको एक बार ऐसे फोल्ड कर लिया है। ऐसे फोल्ड करने के बाद मैं इसको एक बार और फोल्ड कर दूँगी। अब ये कपड़ा चार लेयर में हो गया है। हम सबसे पहले ऊपर के पार्ट की कटिंग करेंगे, उसके बाद हम घेरा की कटिंग करेंगे। सबसे पहले हम ऊपर की साइड में दो इंच पे एक निशान लगाएँगे। ये निशान हम इलास्टिक डालने के लिए लगा रहे हैं। इसमें मैं एक इंच चौड़ी इलास्टिक डालूँगी। अब यहाँ से नीचे की साइड में हम लंबाई के लिए निशान लगाएँगे। तो ऊपर का पार्ट मैं तैयार रखूँगी दस इंच का। तो इस कपड़े को हम आधा इंच ज़्यादा रख लेंगे, तो साढ़े दस इंच पे हम निशान लगा देंगे। दस इंच का हमारा ऊपर का पार्ट तैयार हो जाएगा और दस इंच का हमारा नीचे का घेरा तैयार हो जाएगा। तो हमारा टोटल शरारा हो जाएगा बीस इंच का। अब यहाँ से इसकी हम कटिंग कर देंगे। मैंने इसकी कटिंग कर दी है। अब हम यहाँ पे बच्ची के हिप का चौथाई भाग लेके उसमें डेढ़ इंच की लूजिंग ऐड करेंगे। तो हमारी बच्ची के हिप का नाप है बीस इंच, उसका चौथाई भाग हुआ पाँच इंच, इसमें हम डेढ़ इंच की लूजिंग ऐड करेंगे तो साढ़े छः इंच पे हम निशान लगा देंगे। यहाँ से नीचे की साइड में हम आसन के लिए निशान लगाएँगे। आसन हम थोड़ा लूज रखेंगे तो हम साढ़े सात इंच पे निशान लगा देंगे। इस निशान को सीधा कर लेंगे और यहाँ पे आगे की साइड में हम डेढ़ इंच और बढ़ा देंगे। अब इसमें हम गोलाई कर देंगे। यहाँ पे हम मोहरी के लिए निशान लगाएंगे। मोहरी रखेंगे हम साढ़े छः इंच की, इसमें आधा इंच हम सिलाई के लिए रखेंगे तो सात इंच पे हम निशान लगा देंगे। अब यहाँ पे हम ऐसे इसको मिला देंगे, इस निशान से इस निशान को मिला देंगे। अब हम इसकी कटिंग कर देंगे। मैंने इसकी कटिंग कर दी है और मैंने घेरा के लिए दो पीस कट किए हैं।
इनकी लंबाई है साढ़े सत्ताईस इंच और चौड़ाई है साढ़े ग्यारह इंच। मुझे दस इंच का तैयार घेरा चाहिए तो मैंने इसमें डेढ़ इंच का मार्जिन रखा है। अब हम इसकी सिलाई शुरू करते हैं। एक पर्दे को मैंने सीधी साइड से रख लिया है। इसके ऊपर दूसरे पर्दे को ऐसे उल्टी साइड से रख देंगे। और ऐसे सिलाई लगा के आसन को जोड़ देंगे। ऐसे ही हम सिलाई लगा के दूसरी साइड के आसन को भी जोड़ देंगे। मैंने सिलाई लगा के दोनों साइड के आसन जोड़ दिए हैं। अब हम घेरा वाले कपड़े को लेंगे और इसमें इस जगह पे मोटे टांके वाली सिलाई लगा देंगे। मैंने इस पे बड़े टांके वाली सिलाई लगा ली है। अब हम एक साइड से एक धागे को पकड़ लेंगे। ऐसे धागे को पकड़ के हल्के हाथ से इसको खींचेंगे और इसमें हम छोटी छोटी चुन्नट बनाते जाएंगे। इस ऊपर वाले पर्दे को हम ऐसे रख लेंगे, ऊपर वाले पार्ट को, और हमें इसकी चुन्नट इतनी बनानी है कि इसके बराबर रह जाए ये कपड़ा। ये इसके बराबर आ गया है। ऐसे ही हम दूसरे कपड़े की भी चुन्नट बना लेंगे। मैंने दोनों घेरा वाले कपड़े की चुन्नट बना ली है। अब हम इस घेरा को जोड़ेंगे इसमें, तो हम एक पर्दे को ऐसे कर लेंगे। अब ये इसकी सीधी साइड है। इसके ऊपर इस घेरा वाले कपड़े को ऐसे उल्टी साइड से रखेंगे और सिलाई लगा के इसको जोड़ देंगे। इस घेरा को मैंने इसमें जोड़ दिया है। अब हम इसके ऊपर लेस लगा देंगे। ऐसे ही हम दूसरे पैर के घेरा को जोड़ देंगे और उसके ऊपर लेस लगा देंगे। मैंने दोनों साइड के घेरा को जोड़ दिया है और लेस भी लगा दी है। अब हम घेरा को नीचे की साइड से ऐसे डबल फोल्ड करेंगे उल्टी साइड में और सिलाई लगा देंगे। दोनों पैर के घेरा पर ऐसे ही सिलाई लगा देंगे।
अब हम घेरा के नीचे की साइड में लेस लगा देंगे। दोनों पैर के घेरा पर लेस लगा देंगे। मैंने दोनों पैर के घेरा पर लेस लगा दी है। अब हम इस पर ऐसे सिलाई लगा देंगे और ऊपर की साइड में हम इलास्टिक डालने के लिए बेल्ट तैयार कर लेंगे। पहले इसको आधा इंच फोल्ड करेंगे, उसके बाद हम इसको थोड़ा सा और फोल्ड करेंगे और बेल्ट तैयार कर लेंगे हम सिलाई लगा के। थोड़ी सी जगह हम खुली छोड़ देंगे इलास्टिक डालने के लिए। मैंने ऐसे सिलाई लगा दी है और मैंने ऊपर की साइड में बेल्ट तैयार कर दी है इलास्टिक डालने के लिए और ये थोड़ी सी जगह मैंने खुली छोड़ दी है, यहाँ से मैं इसमें इलास्टिक डालूंगी। इलास्टिक हमें बच्चे की कमर के नाप से तीन या चार इंच कम लेनी है। मैंने इलास्टिक सोलह इंच लंबी ली है। अब मैं इसमें इलास्टिक डाल दूंगी और इलास्टिक डालने के बाद खुली हुई जगह को सिल दूंगी। इस जगह को सिलने के बाद एक सिलाई में इलास्टिक के बीच में लगा दूंगी। यहाँ पे मैंने इसमें इलास्टिक डाल दी है और इलास्टिक डालने के बाद एक सिलाई इलास्टिक के बीच में लगा दी है। अब हमारा शरारा बनके तैयार है। वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।